इसमें मेरा क्या कसूर है? इसमें मेरे भाई का क्या कसूर है? इसमें उसका क्या कसूर होगा? गाइज, इस प्रकार के सेंटेंसेस को हम कभी ना कभी हमारे डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं। आज के इस वीडियो में हम इन सेंटेंसेस को english में सीखेंगे। मैं आपको बता दूं, कसूर या फिर दोष या फिर गुनाह, इसके लिए english में यूज़ होती है फॉल्ट। चलिए इसको यूज़ करने की कंप्लीट स्ट्रक्चर देख लेते हैं। पहले आपको लिखना पड़ेगा what. What के बाद आपको यूज़ करनी है हेल्पिंग वर्ब। इसके बाद माई, your, his जो भी होगा उसे लिखा जाएगा। इसके बाद फॉल्ट लिखना है। फॉल्ट के बाद इन लगाना है। इन के बाद आपको यूज़ करनी है दिस या फिर that. It भी आप यूज़ कर सकते हैं दिस के बदले में। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो जाए। इसमें मेरा क्या कसूर है? What's my fault in it? What's my fault in it? इसमें आपका क्या कसूर है? What's your fault in it? What's your fault in it? इसमें मेरे भाई का क्या कसूर था? देखिए ये सेंटेंस पास्ट में, इसलिए हम हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे वाज की। What was my brother's fault in this? What was my brother's fault in this? इसमें उसका क्या कसूर होगा? What will be his fault in it? What will be his fault in it? इसमें राहुल का क्या कसूर था? What was Rahul's fault in that? What was Rahul's fault in that?